दोस्तों, पहली बार सीटेट की परीक्षा जो है ऑनलाइन करवाई गई। ऑनलाइन परीक्षा के फेर में बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो अच्छा खासा प्रयास करने के बाद भी कहीं ना कहीं असफल हो गए हैं। अब वो इंतज़ार कर रहे हैं कि अगला सीटेट कब होगा, कब इसके फॉर्म आएंगे, कब इसकी परीक्षा होगी। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको अगले CTET Exam के बारे में पूरी जानकारी दे रहे हैं, ठीक है, कि कब तक इसके फॉर्म आ सकते हैं, कब तक इसकी परीक्षा हो सकती है। और जो नए अभ्यर्थी हैं जो ये नहीं जानते हैं, डाउट है कि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होती है और ये किस काम आता है, इसकी वैधता क्या होती है, तो वो भी जानकारी आपको देंगे। तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, साथ में चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि सीटेट दोस्तों आप लोग जानते होंगे सीबीएसई के द्वारा करवाया जाता है, साल में दो बार ये परीक्षा करवाई जाती है, लेकिन अभी कोरोना के कारण काफ़ी डिस्टर्ब हो गया था, ठीक है। तो सीटेट दिसंबर 2021 की जो परीक्षा है दिसंबर और जनवरी माह में करवाई गई और पहली बार ऑनलाइन परीक्षा हुई थी, इस वजह से काफ़ी कुछ अभ्यर्थियों को यहाँ पर डिफ़िकल्टी फेस हुई और इसी वजह से रिजल्ट में देरी भी हुई और नॉर्मलाइजेशन होने के कारण रिजल्ट जो है आपका मार्च में जारी हुआ है, ठीक है। जो मित्र सफल हो गए उनको बधाई और जो मित्र असफल हो गए उनके लिए अगला CTET कब होगा ये इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। उससे पहले हम आपको बता दें कि सीटेट में आवेदन करने के लिए आपके पास दो तरीके के यहाँ पर कह सकते हैं लेवल होते हैं, लेवल वन और लेवल टू, ठीक है। लेवल वन यानी प्राइमरी को बोलते हैं कक्षा एक से पाँच के लिए और लेवल टू जूनियर को कक्षा छः से आठ के लिए। भविष्य में लेवल थ्री भी लागू होगा क्योंकि ऐसा प्रस्ताव दिया गया है जो कि माध्यमिक स्तर की भर्तियों के लिए होगा। फिलहाल अभी वो लागू नहीं है, तो केवल दो ही प्रकार के आप सीटेट में, ठीक है, पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या तो लेवल वन या लेवल टू या फिर दोनों, जैसा आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगी उस हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको चीज़ें बताता हूँ, आप इनको ध्यान से देखिए कि कौन-कौन अभ्यर्थी यहाँ पर एलिजिबल होते हैं। तो यहाँ पर देखो सारा कुछ लिखा है कि सीटेट पेपर वन के लिए अगर बात करें, कक्षा एक से पाँचवीं तक की क्लासेस में अगर आप एलिजिबल होना चाहती हैं टीचिंग भर्तियों के लिए, तो आपको इस पेपर को क्वालिफाई करना पड़ेगा। इसमें कई तरह के कोर्सेस वाले अभ्यर्थी एलिजिबल होते हैं, जैसे कि पचास फीसदी अंकों के साथ बारहवीं पास हैं और साथ में दो वर्षीय डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन है, तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा पचास फीसदी अंकों से आप ट्वेल्थ पास हैं और चार वर्षीय बीएलएड कोर्स किया हुआ तब भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा पचास फीसदी अंकों के साथ बारहवीं पास हैं और दो वर्षीय डिप्लोमा इन एजुकेशन या स्पेशल एजुकेशन किया तब भी यहाँ पर आप फॉर्म भर सकते हैं। साथ में पचास फीसदी अंकों के साथ ग्रेजुएशन किया हुआ है और बीएड पास है तब भी आप प्राइमरी लेवल के लिए आवेदन कर सकते हैं। जूनियर लेवल की बात कर लेते हैं तो जूनियर लेवल में देखिए क्या बोला गया। जूनियर लेवल जो होता है या इसको पेपर टू भी बोलते हैं, ये छठवीं कक्षा से आठवीं कक्षा तक की भर्तियों के लिए आपको एलिजिबल बनाता है। और इसमें देखिए कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सबसे पहले बोला गया ग्रेजुएशन एवं डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, ठीक है, ये आपके पास है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। दूसरा बोला गया कि पचास फीसदी मार्क्स का ग्रेजुएशन और बीएड आपके पास है तब भी आप पात्र होते हैं। पचास फीसदी मार्क्स के साथ बारहवीं पास और चार वर्षीय बीएड वाले अभ्यर्थी भी पात्र हैं। पचास फीसदी मार्क्स के साथ बारहवीं पास एवं चार वर्षीय जो कोर्स होता है अलग से B A B S C Ed जिसको बोलते हैं, या बी ए एड बोलते हैं, बी एस सी एड बोलते हैं, ये है तब भी पात्र हैं। और पचास फीसदी मार्क्स के साथ ग्रेजुएशन और स्पेशल बी एड है आपका तब भी आप पात्र हैं। तो ये तो बात हुई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, ठीक है। अब यहाँ पर ये परीक्षा में जब आप बैठेंगे तो यहाँ पर एक सौ पचास नंबर की आपके पास परीक्षा होगी, ठीक है। और पाँच सब्जेक्ट आते हैं आपकी परीक्षा में, जिसका डिटेल्ड सिलेबस जो आप, आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, government job centre dot com से। और इसमें जो जब आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपके पास एक सर्टिफिकेट होता है जिसकी वैधता लाइफ टाइम कर दी गई। पहले वैधता जो थी ये केवल सात सालों के लिए थी, लेकिन अब फ़िलहाल इस वैधता को बढ़ा करके लाइफ टाइम कर दिया गया है। और क्या है कि इसमें जो अभ्यर्थी पहले सीटेट दे चुके हैं, अगर आप अपना स्कोर इम्प्रूव करना चाहते हैं और ज़्यादा नंबर लाना चाहते हैं तब भी आप परीक्षा में बैठ सकते हैं, ऐसी कोई बाध्यता नहीं है, ठीक है। अगर आप अगली परीक्षा में आपके नंबर कम भी आते हैं तो ऐसा नहीं कि आपका पुराना वाला बेकार हो जाएगा। जिस समय आपके अच्छे नंबर हों वो उस डिग्री को आप इस्तेमाल कर सकते हैं कभी भी, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्वालिफाइंग मार्क्स की बात कर लेते हैं तो जो अनरिजर्व कैटेगरी है उसके लिए साठ परसेंट नंबर लाना जरूरी होता है, नहीं एक सौ पचास में से कम से कम नब्बे नंबर लेके आएंगे तभी आप क्वालिफाई माने जाएंगे। जो रिजर्व कैटेगरी होता है उसके लिए एट्टी टू नंबर लाना कंपलसरी होता है, लेकिन जो रिजर्वेशन का लाभ होता है ओनली अपने स्टेट में ही आपको मिलेगा, बाहर किसी भी वैकेंसी में अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर रिजर्व में नहीं आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देख बात कर लेते हैं कब इसका अगला सीटेट करवाया जाएगा। तो आपको अब शुरुआत में ही हमने बताया था कि ये जो परीक्षा होती है साल में दो बार करवाई जाती है। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस की परीक्षा हो चुकी है, अब जो परीक्षा होगी जुलाई दो हज़ार बाईस की परीक्षा होगी, ठीक है। तो जुलाई में हमें इसकी परीक्षा करवाई जाएगी। इसका जो नोटिफिकेशन है बहुत जल्द जारी किया जा सकता है। उम्मीद है कि इसका जो नोटिफिकेशन आपका अप्रैल में आ जाएगा, ठीक है। अप्रैल में आपका नोटिफिकेशन जुलाई दो हज़ार बाईस के लिए आ जाएगा। मीडिया सोर्स के मुताबिक इसका नोटिफिकेशन अप्रैल दो हज़ार बाईस में जारी होना है। C TET dot N I C dot in पर जा करके यहाँ पर आप लोग आवेदन कर पाएंगे और इसकी जो परीक्षा होगी जुलाई में होगी, जैसा कि हमने बताया, और सितंबर या अक्टूबर तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद फिर से अगले यानी दिसंबर 2022 के लिए सीटेट की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। तो साल में दो बार इस परीक्षा का आयोजन करवाया जाता है। अगर किसी कारण से आपका चूक गया या पहली बार अटेम्प्ट करने जा रहे हैं, इस परीक्षा में शामिल होने जा रहे हैं, तो अच्छे से तैयारी करिए, आपका निश्चित रूप से क्वालिफाई हो जाएगा। सीटेट हो, यूपी टेट हो या और अन्य कोई भी टीचिंग एग्जाम्स के टेट हो, उन सभी की टेस्ट सीरीज आपको हमारे एप्लीकेशन पर मिल जाएगी, AB tech online test series पर, जहां पर लाखों लोग वहां पर एप्लीकेशन के माध्यम से तैयारी कर रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका लिंक दिया गया है, चेकआउट कर लीजिएगा। आशा करते हैं जानकारी समझ में आई होगी, वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।